मध्य प्रदेश में बीजेपी और कॉंग्रेस के बीच कमान खिच गई है तैयारी विधान सभा सीटों के उप्चुनाव की है दिख बजे सिंग ने कॉंग्रेस की तरब से बीजेपी के खिलाफ मोचा खोला तो उन्हें करारा जवाब ले दिख बिजे सिंग ने अपने फेस्बूक पोस्ट के जरीए दल बदल करने वाले 22 विधायकों को वोट न देने की अपील की है इसके बाद जोत्राजित सिंधिया समथक खाद्य मंतरी गोविन सिंग राजपूत ने कहा है कि गदारी की शुरुवात दिख बिजे सिंग के परिवार से हुई है संकट के वक्त में दिख बिजे सिंग के भाई लक्षमन सिंग ने कॉंग्रेस पाटी का साथ छोड़ा था अगर वो गदार नहीं तो हम भी गदार नहीं है अगर वो गदार है तो हम भी गदार है लेक्षमन सिंग कॉंग्रेस चोड़कर बीजेपी में शामिल हुए थी, बीजेपी की टिकट पर सांसर भी बने, लेकिन बाद में फिर कॉंग्रेस में चले गए जुर्ता जित सिंधिया को लेकर हुए पोस्टर विबाद पर गोविन सिंग राजपूत का कैना है कि ये पूरी तरह से मुर्ता पोर्ण है जब लॉक्डाउन के दोरान प्रधार मंतरी, मुख्य मंतरी और दूसरे नेता भी बाहर नहीं निकल रहे हैं तब सिंधिया शित्र में कैसे जा सकते हैं सिंधिया दिल्ली में कम और शित्र में आम जनता के बीच ज्यादा घूमते रहते हैं बीजेपी में वैसे तो हर एक कार्यकरता बेहत मैदपून हैं लेकिन इस बार उप चुनाव में दो चेहरे हैं एक सिंधिया और दूसरे शिवराज सिंग चोहान जो घर पर नहीं बैठते हैं जो दिन रात जनता के बीच में रहते हैं जनता की सेवा करते हैं दोनों चेहरों पर चुनाव होगा और दोनों की जोड़ी प्रदेश की जनता को खूब जमेगी गोविन सिंग राजपूत ने पलटवार किया है उन्होंने कहा कि जब दिग्वजे सिंग के भाई सगे भाई लक्षमन सिंग कॉंग्रिस छोड़ बीजेपी में गए थे तब वो बहुत गये थे जो कमंतरी पत से हट चुके थे कॉंग्रेस के मात 38 विधायक चुनकर आये थे उस खराब समय में भी दिग्वजे सिंग के भाई भाई भाजपा में गये थे तो गड़ारी के शुरुआत यहीं से हो बतादे कि दिग्वजे सिंग ने अपने फेस्बुक पर क्योंकि अगर यह जीत गए तो यह परंपरा हर पार्टी में चल पड़ेगी जनता चुनाओं में वोट दे या ना दे लेकिन विधायक खरीदो और सरकार बनाओ राजनितिक पार्टिया जनता के दर्वाजे पर जाने के बदले विधायक खरीदना ज्यादा असान काम माने की और जनता के वोट की एहमियत खत्म हो जाएगी डुरपोर्ट नूज ओफ इंडिया